हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे chicken cheese stick. तो लेट्स बिगिन। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मीन चिकन है ना 250 ग्राम लिया है। एक्चुअली मैंने ये लेग बोनलेस चिकन बाहर से 250 ग्राम बोनलेस लेके आया था, उसके बाद मैंने मिक्सी में इसको पीसा था, तो ऐसा दिख रहा है ये, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे मैंने है ना ग्रीन चिल्ली है ना वो 8 ग्राम डाला है, चॉप ग्रीन चिल्ली। उसके बाद मैंने यहाँ पे स्प्रिंग ऑनियन है ना, जो प्याज के पत्ती है ना, उसको भी मैंने बारीक चॉप किया था, उसको भी मैंने यहाँ पे 8 ग्राम लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ग्रीन कैप्सिकम है ना उसको भी मैंने 15 ग्राम लिया है। जब भी कैप्सिकम डालोगे ना फ्रेंड चॉप करके उसका पानी निचोड़ के डालना है, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे येलो कैप्सिकम है ना उसको भी लिया है, चॉप करके 15 ग्राम लिया है। साथ में मैंने ये रेड कैप्सिकम रहता है ना उसको भी मैंने यहाँ पे 15 ग्राम लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे अमूल चीज़ ब्लॉक लिया था, वो चीज़ को है ना मैंने ग्रेट कर दिया था, उसको ग्रेट करके 80 ग्राम यहाँ पे डाल रहा हूँ मैं। मैंने यहाँ पे अमूल चीज़ यूज़ किया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे बॉयल पोटैटो लिया है। बॉयल पोटैटो को मैंने मैश किया था, वो मैश पोटैटो मैं यहाँ पे 30 ग्राम डाल रहा हूँ मैं यहाँ पे। उसके बाद इसको है ना हम लोग अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। देख रहे हैं ना कलरफुल। तो आपको भी इसी तरह से मैश करना है, एक डो बना लेना है इसको, ठीक है फ्रेंड। तो उसके बाद हम लोग इसको है ना सिजलिंग कर देंगे, यानी कि मसाला डाल देंगे। मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर है ना 1 टीस्पून लिया है, और सॉल्ट है ना अपना टेस्ट अनुसार डालिए। याद रखिए चीज़ में भी सॉल्ट होता है। तो यहाँ पे मैंने वेज अरोमेटिक पाउडर है ना वो 1 टीस्पून लिया है, और साथ में यहाँ पे पेरी पेरी पाउडर भी मैंने 1 टीस्पून लिया है। वैसे यहाँ पे मैंने ड्राई पासले लिया है। ड्राई पासले अगर इसके बारे में नहीं मालूम है तो आप गूगल में डाल के इस नाम को डाल के सर्च करो, आपको पता चल जाएगा। ऐसे मैंने यहाँ पे ड्राई थाइम भी लिया है, वो भी 1 टीस्पून लिया है। उसके बाद हम लोग इसको है ना अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। याद रखिए फ्रेंड, मिक्स करने के बाद आपको फ्रीज में है ना कूलिंग टेम्परेचर में मैक्सिमम आपको 15 मिनट तक रखना है, ताकि ये अच्छी तरह से टाइट हो जाए, ठीक है फ्रेंड। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हम लोग का 15 मिनट हो चुका है। फ्रीज में मैंने डाला था, उसके बाद निकाल दिया, तो इतना अच्छा कलर दिख रहा है यहाँ पे। तो वैसे मैंने यहाँ पे है ना बैम्बो स्टिक लिया है, 12 बैम्बो स्टिक लिया मैंने यहाँ पे। तो एक बैम्बो स्टिक का जो साइज़ है ना 8 इंची का रहना चाहिए, 8 इंच का बैम्बो स्टिक मैंने लिया है।
उसके बाद आपको इस तरह से एक गोल बना के आपको स्टिक में है ना इस तरह से चढ़ाना है। तो आपको इसे धीरे धीरे दबा के है ना आगे पीछे फैलाना है इसको, इस तरह से आपको फैला देना है। तो यहाँ पे थोड़ा है ना मिर्चम कम पड़ गया था, तो चिकन कम पड़ गया था, तो मैंने डाल के फिर से इसको आगे और पीछे इस तरह से फैला दिया है। आपको भी इसी तरह से फैला देना है फ्रेंड। अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा किस तरह से आपको इसको स्टिक में डाल के फैलाना है। तो ये जब भी थोड़ा सा मेहनत का काम है मगर बहुत टेस्टी होता है ये, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरह से प्लेट में डाल के आपको रगड़ के ऐसा साइज का बना लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पूरा स्टिक लगा दिया है, स्टिक में जो भी चिकन था वो लगा दिया है। अब ये देखिए, आप देख रहे हो कितना अच्छा से लग चुका है चिकन, ये देखिए कितना अच्छा से लग चुका है। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे है ना मैदा तीन टेबल स्पून डाल के उसके बाद ये मैदे को है ना मैं इस तरह से चारों तरफ फैला दूंगा, इस तरह चारों तरफ फैला दूंगा। और जो चिकन है ना, चिकन का ऊपर इस तरह से आपको मैदा चढ़ाना है। ये देखिए इस तरह से आपको आगे पीछे करके मैदा ऊपर से चढ़ा देना है। अभी आप सोचो कि मैदा क्यों लगाया, एक्चुअली हमने चीज़ डाला था ना चिकन में, ताकि जो फ्राई का टाइम में वो चीज़ बाहर नहीं निकलना बोलकर मैंने डाला है। और इसमें और आगे प्रोसेस है, आप देख सकते हो मैंने पूरा यहाँ पे मैदा लगा दिया है, पूरा स्टिक में मैंने मैदा लगा दिया है। ये देखिए कितना अच्छा से लगा दिया है ना, तो आपको भी इसी तरह से लगाना है फ्रेंड। अब ये देखिए मैंने दो पीस अंडा लेके उसको तोड़ा था मैंने यहाँ पे अंडे को। अब इसको है ना हम लोग मिक्स कर देंगे, ये अंडे को इस तरह से एक फोक ले लेंगे, उसके बाद इस तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे है ना ब्रेड क्रम्स है ना, ब्रेड क्रम्स को मैंने मैं हंड्रेड ग्राम्स लिया है। तो इस तरह से स्टिक को आपको लेके अंडे का ऊपर इस तरह से, सॉरी स्टिक का ऊपर इस तरह से अंडे को चढ़ा देना है। ये देखिए कितना अच्छा से चढ़ गया है ना। इस तरह से आपको अंडा लगाना है आगे और पीछे। उसके बाद जो ब्रेड क्रम्ब के ऊपर है ना इस तरह से डाल के आपको ये क्रम्स इस तरह से लगा देना है फ्रेंड। ये देखिए मैं किस तरह से लगा रहा हूँ, तो वैसे ही आपको भी लगा देना है। ये देखिए इस तरह से आपको आगे पीछे करके जो भी क्रम्स है ना उसको लगाना है। फ्रेंड वीडियो को लाइक करके अगर आप इस चैनल में नया है तो इस चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिए फ्रेंड, क्योंकि इससे है ना हम लोग को मोटिवेट मिलता है कि मिलता है। तो ये देखिए मैंने इस तरह से मैंने लगा दिया है।
आगे पीछे इस तरह से आपको ब्रेड क्रम्स लगा देना है। ये देखिए मैंने कितना अच्छा से लगा दिया है। ये देखिए आप देख रहे हो कितना अच्छा मैंने ब्रेड क्रम्स लगा दिया है। तो आपको भी इसी तरह से ब्रेड क्रम्स भी लगा देना है। ये देखिए मैंने ब्रेड क्रम्स पूरा स्टिक में मैंने लगा दिया है। चलिए फ्रेंड, अभी हम लोग है ना ऑयल में फ्राई करने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक स्टोव को ऑन किया है और जो ऑयल है ना, ऑयल को भी मैंने यहाँ पे चढ़ा दिया है। फ्रेंड, चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल Subscribe करना मत भूलिए। और ये ऑयल गर्म होने के लिए वेट करेंगे हम लोग। तो जब भी आप ऑयल गर्म करोगे ना, हाई फ्लेम करके ऑयल को गर्म करो आप। जब स्टिक डालोगे ना तो आपको मीडियम करना है फ्लेम को, ठीक है फ्रेंड, इस चीज़ को ध्यान रख लीजिए आप। तो यहाँ पे मैंने है ना पूरा स्टिक को डाल दिया है इस तरह से। तो आपको मीडियम फ्लेम करके इसको फ्राई करना है, नहीं तो आप हाई फ्लेम में फ्राई करोगे तो ये है ना जल जाएगा, ऊपर पर जल जाएगा, अंदर नहीं पकेगा। तो इस चीज़ को ध्यान रख लीजिए। तो मीडियम फ्लेम करके आपको फ्राई करना है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने लगा दिया है, इस तरह से मैंने इसको फ्राई कर किया है। देखिए इस स्पून से भी आपको इस तरह से चला देना है। याद रखिए जब भी यह फ्राई होगा ना, थोड़ा ऑयल का ऊपर तैरने लगेगा, तो समझ जाइए कि यह फ्राई हो चुका है। तो इस तरह से गोल्डन कलर आ जाएगा। तो ये गोल्डन कलर आ, आने से तो आपको समझना समझ जाना चाहिए कि यह पक चुका है। देखिए कितना अच्छा से फ्राई हो चुका है, ठीक। देखिए फ्रेंड, तो अभी हम लोग इसको है ना प्लेटिंग करेंगे, प्लेट में डाल के। फ्रेंड अगर आप इस चैनल में नए हैं तो Subscribe करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड। अभी देखिए मैंने प्लेट में डाल दिया है और स्प्रिंग अनियन जो चॉप किया था ना उसको इस तरह से डाल के मैंने प्लेटिंग कर दिया है। ये देखिए कितना अच्छा से प्लेटिंग कर दिया है मैंने। और जो श्रीराचा सॉस है ना, मैंने इसे बॉटम में था तो इस तरह से मैंने जिग जैग करके डाल दिया है। ये देखिए आपको भी ऐसे डाल, ऐसे इसी तरह से डालना है। अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो सॉस में डुबा के भी खा सकते हो, ठीक है फ्रेंड। तो मैंने सॉस है ना, टमाटो सॉस लिया है मैंने। ये देखिए ये अंदर तक इतना अच्छा कुक हुआ था। ये बाहर से बहुत क्रिस्पी लग रहा था, अंदर में है ना थोड़ा जूसी टाइप का लग रहा था, तो खाने में बहुत ही टेस्टी था ये, ठीक है फ्रेंड। तो ये recipe आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और आ, इस वीडियो को लाइक करके जाना फ्रेंड, ठीक है। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friend, take care.